Hello guys, welcome back to another video. तो गाइज इस वीडियो में हम लोग एक रुपए के नीचे ट्रेड करने वाली एक रियल एस्टेट penny stock के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अभी देखो, अगर कोई बंदा मुझे आके बोलता है कि एक रुपए के नीचे एक penny stock है, तो मेरे मन में तो ये सब चीज़ आएंगी कि कंपनी के पास बहुत ही ज़्यादा डेट है, कंपनी की रिजर्व नेगेटिव में है, प्रोमोटर्स की होल्डिंग 60-70% प्लेज हो रखा है, उसके साथ साथ कंपनी लॉस मेकिंग है। अगर नॉर्मली कोई बंदा एक रुपये के नीचे penny stock देख रहा है तो ये सब कुछ लगे, ये सब कुछ उसको दिखेगा फंडामेंटल एनालिसिस करते वक्त। लेकिन यहाँ पे वो सिनेरियो नहीं है। यहाँ पे अगर कंपनी की लास्ट 52 वीक की रिटर्न के बारे में डिस्कस करें तो वो अप्रॉक्सीमेटली 780% के आसपास निकल के आ रही है। कंपनी book value से सस्ते में मिल रही है, उसके साथ साथ कंपनी प्रॉफिटेबल भी है and totally debt free penny stock है। एक रुपए के नीचे ट्रेड करने वाली totally debt free penny stock रहने वाली है, मतलब जीरो डेट है कंपनी के पास। यहाँ तक कि कंपनी ने दिसंबर की क्वार्टर में भी प्रॉफिट ही दिया है। अब कुछ अलग लग रहा है ना कंपनी दूसरे एक रुपये के नीचे ट्रेड करने वाली penny stock से, ये दूसरे मतलब और पेनी स्टॉक्स की तरह नहीं है जो एक रुपये के नीचे ट्रेड कर रही है, सबसे अलग है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ बेसिकली। तो गाइज इस वीडियो में हम लोग बेसिकली तीन पॉइंट कवर करेंगे। So the first point is fundamental analysis. यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. Second point is volume analysis. Volume को एनालाइज करके हम लोग फ्यूचर ट्रेंड के बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करेंगे। And the third point is technical analysis. यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे डिफरेंट स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स के बारे में, मतलब कहाँ पे आप लोग बाई करके चल सकते हो एंड क्या आप लोगों की टारगेट रहने वाली है। तो गाइज बिना टाइम वेस्ट किए पहली पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है। तो गाइज यहाँ पे आप लोग कंपनी का नेम देख सकते हो, aci infocom limited. बहुत ही पुरानी कंपनी है, 1982 से बिजनेस में है। पहले ये कंपनी फ्लॉपी डिस्क ड्राइव्स बनाती थी, लेकिन 2012 से ये कंपनी रियल एस्टेट में आ चुकी है, रियल एस्टेट बिजनेस में आ चुकी है। अगर कंपनी के बारे में आप लोगों को कोई भी चीज़ डिटेल में जाननी हो तो कंपनी के वेबसाइट में जाके आप लोग डेफिनेटली चेक कर सकते हो। कंपनी सिर्फ और सिर्फ बीएसई में लिस्टेड है। 9 करोड़ के आसपास की कंपनी की मार्केट कैप है, 32 की पी है, 1.5 के आसपास की आर ओ सी ई है एंड रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो 1.1 के आसपास निकल के आ रही है। book value से काफ़ी सस्ते में आप लोगों को मिल रही है। लास्ट 6 मंथ्स की रिटर्न एंड लास्ट 3 साल की जो सेल्स ग्रोथ है वो दोनों ही नेगेटिव में रहने वाली है। अगर एक साल की अप्रॉक्सीमेट रिटर्न कैलकुलेट किया जाए तो वो 780% के आसपास निकल के आ रही है। डिविडेंड कंपनी देती नहीं है एंड फेस वैल्यू 1 की है। अगर प्रोज एंड कॉन्स के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है एंड book value से सस्ते में मिल रही है आप लोग को। और गाइस यहाँ पे जो ऑलमोस्ट लिखा हुआ है ये गलत लिखा हुआ है, कंपनी टोटली डेट फ्री है। मैं आप लोग को बैलेंस शीट चेक करा दूंगा। अगर कॉन्स में डिस्कस करें तो गाइस देख सकते हो लास्ट 5 साल की जो सेल्स ग्रोथ है वो नेगेटिव 38% है। लास्ट 3 साल की जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो 0.32% के आसपास निकल के आ रही है। प्रोमोटर्स की होल्डिंग अराउंड 23% के आसपास है इस कंपनी में। उसके साथ साथ company has high debtor days of 365 days. अगर क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो दिसंबर की क्वार्टर में कंपनी ने 2 लाख के आसपास की प्रॉफिट दिया है और करंट टाइम में भी कंपनी प्रॉफिट दे रही है बाई 28 लाख।
और ये जो 28 लाख की प्रॉफिट है ये एंटायर 2021 की फाइनेंशियल ईयर की प्रॉफिट से ज़्यादा है। तो by the end of 2022 की फाइनेंशियल ईयर आप लोग 35 से 40 लाख के आसपास की प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी. अगर बैलेंस शीट के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो फाइव करोड़ सेवेंटी लाख के आसपास की कंपनी के पास पॉजिटिव रिजर्व मौजूद है and company totally debt free रहने वाली है। एक रुपये के नीचे ट्रेड करने वाली penny stock का ऐसा नज़ारा बहुत ही कम ही देखने को मिलता है। उसके बाद अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस करें तो 22.88% पैसा जो है वो प्रोमोटर्स का लगा हुआ है। प्रोमोटर्स में कौन कौन है गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और अगर पब्लिक में डिस्कस करें तो काफ़ी सारे बड़े रिटेलर की होल्डिंग है। अगर ये सब कुछ कैलकुलेट करते हो तो हम अब जैसे छोटे मोटे रिटेलर की जो होल्डिंग है वो अप्रॉक्सीमेटली 51.89% के आसपास निकल के आ रही है इस कंपनी में। अभी कंक्लूजन पे आते हैं कि कंपनी एक्चुअली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. तो देखो गाइस, मैं आप लोगों को यही बोलूँगा शॉर्ट टर्म के लिए मत जाओ, अगर इन्वेस्ट करना ही है तो लॉन्ग टर्म के लिए करो। जीरो और हीरो ट्रेड रहने वाली है ये, या तो फिर ये कंपनी आप लोगों का जो पैसा है वो जीरो कराएगी या तो फिर आप लोगों को मल्टीबैगर रिटर्न देके चली जाएगी, क्योंकि कंपनी प्रॉफिटेबल है। और उस साइड से अगर देखा जाए नेगेटिव से अगर देखा जाए कंपनी की तो सेल्स ग्रोथ है वो नेगेटिव है, लेकिन कंपनी प्रॉफिटेबल है एंड डेट फ्री है। और प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है वो जीरो परसेंट प्लेज हो रखा है, जो कि काफ़ी कम देखने को मिलता है ऐसे पेनी स्टॉक्स में। इसीलिए मैं आप लोग को बोल रहा हूँ अगर जाना है तो लॉन्ग टर्म के लिए जाओ, या तो फिर आप लोग का पैसा जीरो होगा, या तो फिर आप लोगों को एक मल्टीबैगर रिटर्न, इस मल्टीबैगर तो नहीं बोल सकते लेकिन बहुत ही सही रिटर्न आप लोगों को इस कंपनी की तरफ से मिल जाएगी। अब उस सवाल पे आते हैं कि कितना पैसा लगाना है। देखो गाइस, पॉकेट से कुछ भी मत लगाओ अपना, जितना आप लोगों का लास्ट क्वार्टर में प्रॉफिट हुआ था या तो फिर जितना आप लोग का लास्ट मंथ का प्रॉफिट है या तो फिर लास्ट वीक का प्रॉफिट है, रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करके उसका एक परसेंटेज इसमें इन्वेस्ट कर दो। अगर जीरो होता है तो कोई नहीं, आप लोग फिर भी प्रॉफिट में रहोगे। और अगर हीरो हो जाता है, हीरो बन जाता है, मतलब बहुत ही सही रिटर्न बना के दे देती है, तो कुडोस, आप लोग को प्रॉफिट मिल गया। तो गाइज ये तो हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट। अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे सेकंड पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि आज कंपनी में क्या हुआ है। तो गाइज सिर्फ और सिर्फ बीएसई में लिस्टेड कंपनी है, तो हम लोग आ चुके हैं बीएसई के वेबसाइट पे। और अगर कंपनी के बारे में डिस्कस करें तो कंपनी बीएसई के ग्रुप एक्सटी में लिस्टेड है, मतलब इसमें इंट्राडे ट्रेड लेना अलाउड नहीं है। जिन लोगों को नहीं पता है उन लोगों को मैं बताया था, एक्सटी ग्रुप में जितने भी सारे कंपनियां लिस्टेड होती है उनमें इंट्राडे ट्रेड लेना अलाउड नहीं होती है। तो डिलीवरी परसेंटेज तो हंड्रेड ही निकल के आएगी, लेकिन हम लोग को एक बार ओवरऑल वॉल्यूम भी कंपनी की चेक करना है, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। जैसे कि मैं बोल रहा था डिलीवरी परसेंटेज हंड्रेड ही निकल के आएगी क्योंकि इंट्राडे ट्रेड इसमें बैन है। एक लाख बीस हज़ार के आसपास कंपनी में आज ट्रेडिंग हुई है। अभी हम लोग को ये चेक करना है कि देखो वॉल्यूम की स्ट्रेंथ तो काफ़ी सही है, मतलब इंट्राडे ट्रेड अलाउड ही नहीं है तो कुछ कह नहीं सकते। वॉल्यूम के स्ट्रेंथ के रिगार्डिंग यहाँ पे सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन हम लोग को अभी ये चेक करना है कि जो एक लाख बीस हज़ार के आसपास की वॉल्यूम निकल के आई है कंपनी में, क्या ये कंपनी के एवरेज वॉल्यूम है, एवरेज से ज़्यादा है या एवरेज से कम, और वो हम लोग को पता चलेगा बीएसई के डेली चार्ट पे। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट के बीएसई के डेली चार्ट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि वॉल्यूम का क्या सीन है, और उसके साथ साथ हम लोग स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे।
तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग बीएसई के डेली चार्ट पे आ चुके हैं। अगर आज के बारे में डिस्कस करें तो आज कंपनी लोअर सर्किट में क्लोजिंग करी है एंड यहाँ पे अगर आज के वॉल्यूम के बारे में डिस्कस करें तो एवरेज से काफ़ी सही वॉल्यूम निकल के आई है, एवरेज से काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम निकल के आई है आज के दिन इस कंपनी में। मतलब आज ज़बरदस्त सेलिंग हुई है। अगर स्विंग ट्रेडिंग देखो भाई, स्विंग ट्रेडिंग तो ऐसा रिकमेंड तो यहाँ पे नहीं करूँगा, लेकिन अगर कोई बंदा करना चाहता है तो यही बोलूँगा। देखो यहाँ पे चार के चार लेवल से चौबीस पैसे से नीचे ये कंपनी डेफिनेटली नहीं जाएगी, ये आप लोग कन्फर्म रहो। और रही बात अगर लेवल्स की, तो गाइस देखो कंपनी अगर पचहत्तर पैसे के लेवल से बाउंस बैक दे देती है तो बाउंस बैक के टाइम पे बाई करके चलो for the target of one rupees thirty eight पैसे, या तो फिर यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऑलमोस्ट दो रुपये के लेवल। और अगर कंपनी यहाँ तक स्लिप कर जाती है चौबीस रुपये के लेवल तक, सॉरी चौबीस पैसे के लेवल तक, तो बाउंस बैक के टाइम बाई करके चलो। फर्स्ट टारगेट ये रहा, सेकंड टारगेट ये एंड थर्ड टारगेट ये। लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, मैं आप लोग को यही बोलूँगा अगर लेना है तो जीरो एंड हीरो वाला ट्रेड लो, मतलब इन्वेस्ट कर दो, स्विंग ट्रेडिंग के चक्कर में मत पड़ो, क्योंकि मैक्सिमम टाइम ये यही होगा कि कंपनी देखो आप लोग डिसाइसिव कैंडल के लिए वेट करोगे, कंफर्मेशन के लिए वेट करोगे और उसके बाद आप लोग को मिलेगा नहीं, क्योंकि कंपनी अपर सर्किट में ऊपर जाती है एंड लोअर सर्किट में नीचे आती है। तो अपर सर्किट में बाई करना बहुत ही टफ टास्क हो जाता है रिटेलर्स के लिए, इसलिए बोल रहा हूँ मिलेगा नहीं, बेकार में छोड़ दो। देखो अगर अगर मिल जाता है, अगर प्रॉफिट हो रहा है, अगर प्रॉफिट बन जाता है तो उसमें क्या हर्ज है, लेकिन अगर दस लोग ट्राई करेगा ना बाउंस बैक के टाइम बाई करने का, तो एक का बाइंग होगा, बाकी नौ का नहीं होगा। यही फैक्ट है कि कंपनी फिर से जब बाउंस बैक देगी इतना बड़ा डाउन ट्रेंड के बाद, तो अपर सर्किट में ही क्लोजिंग करेगी, तो सबको नहीं मिलेगा कंपनी। तो guys that's it for this video, अगले वीडियो में मिलते हैं गाइज, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइज अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys, and definitely guys stay safe.